नमस्कार, welcome to Insight Study Forum. जैसा कि पहले अनुमान लगाया जा रहा था कि UPTET 2020 की जो परीक्षा होने वाली थी, जिसका नोटिफिकेशन 11 मई को आने वाला था, वो अब नहीं होगा, क्योंकि कोरोना के चलते यूपी सरकार ने UPTET की जो परीक्षा है उसको अगले आदेश तक स्थगित कर दिया गया है। ठीक है, उसको अगले आदेश तक स्थगित किया गया है, ऐसा पूरा का पूरा एक शासनादेश जारी हुआ है, तो उसमें हम पढ़ेंगे भी। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये हिंदुस्तान में न्यूज़ ये आर्टिकल आया है, इसके अकॉर्डिंग अगर बात करें तो UPTET 2020 कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी UPTET अगले आदेश तक स्थगित कर दी है और यही सारी बातें उसमें की गई हैं। राज्य में टीईटी 2020 परीक्षा कराए जाने के संबंध में पंद्रह तीन यानी पंद्रह मार्च 2021 को परीक्षा कार्यक्रम निर्धारित किया गया था और हम सब जानते हैं कि उसको हम लोगों ने देखा था और उसके अकॉर्डिंग जो नोटिफिकेशन था वो 11 मई को आने वाला था। ठीक है, लेकिन वो नहीं आया, जिसे अब स्थगित कर दिया गया है। आपको बता दें कि UPTET परीक्षा का विज्ञापन 11 मई को आने वाला था। ठीक है, लेकिन अब नहीं आएगा क्योंकि कोरोना के कारण परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया का नोटिस नहीं जारी हो सका है। इस प्रक्रिया, इस परीक्षा के लिए 18 मई से ऑनलाइन आवेदन शुरू होने थे, लेकिन अब नहीं होंगे। ठीक है, और जैसा हम जानते हैं कि 25 जुलाई को दो पालियों में इसकी परीक्षा होनी थी, परंतु ऐसा अब नहीं होगा, अब आगे डिले हो चुका है। ये आपके सामने है वो शासनादेश जिसमें ये बातें करी गई हैं, तो इसको ज़रा पढ़ लेते हैं, बाकी आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। इसमें विषय क्या दिया गया है, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 को अग्रिम आदेशों तक स्थगित किए जाने के संबंध में पूरा नोटिस दिया गया है। ठीक है, तो कुल मिलाकर के ये है कि अभी परीक्षा नहीं होगी, लेकिन हाँ आने वाले समय में जैसे कोविड का जो भी संक्रमण हो रहा है थोड़ा सा कम होगा तो डेफिनेटली परीक्षा होगी। आप लोग अपनी तैयारी करते रहें और आप लोगों को इनसाइट स्टडी फोरम चैनल पर ईवीएस का पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जा रहा है। ठीक है, पेपर डिले हुआ है तो आप लोग उसका फ़ायदा उठाएँ और पूरी की पूरी तैयारी मैं ईवीएस की पहले फिनिश करूँगा, उसके बाद में फिर मैं चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी को पूरा कंप्लीट करूँगा और उसके बाद में फिर साथ साथ में टाइम मिलेगा तो इंग्लिश भी हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो पूरी तैयारी हम लोग करेंगे साथ साथ मिल करके। तो आप लोग बस यूँ ही लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you, thanks a lot, जय हिंद।